बिग बोस 16 का पहले हपते का फाइनल वोटिंग ट्रेंड जिसको हम कहते हैं क्लोजिंग वोटिंग ट्रेंड यानि कि किसके सर पर रटक रहा है इपिक्षन का तलवार कौन हो सकते हैं घट से बेघर कौन है टॉप पर आप लोगों को बताएंगे तो वीडियो को अंतक जरू बोस 16 कि बोस 16 का पहले हैं और अब जो है इसी के आधार पर किसी एक कोई भिक्ट किया जाएगा घर से तो क्या कहता है वोटिंग ट्रेंड कौन है सब से नीचे वह आप लोगों को बताऊंगा तो आप सभी को बता दूँगी छठे नमर पर गोरी निगोरी जी हां गोरी न नमर पर है पांचवे नमर पर कौन है पांचवे नमर पर है अर्चना गौतम जी हां अर्चना गौतम को भी भोटे नहीं मिली है वह अगर हम बात करें तो चोथे नमर पर आ गये हैं कौन आप सभी को बता दूँगी चोथे नमर पर है सीव ठाकरे जी हां सीव ठाकरे को भी बोट नहीं मिले है और वो आ चुके हैं अब चौते नमबर पर वहीं तीसरे नमबर की बात किरें तो यहाँ पर साजिद खान आ गए हैं जिहां साजिद खान को अब ज़ो है जादा बोट मिले हैं और वो जो क्लोजिंग बोटिंग ट्रेंड है उसमें तीसरे नमबर पर आ चुके हैं वहीं अगरम बात करें दूसरे नमबर की तो आप सभी को बतादू कि दूसरे नमबर पर है गौतम भीग जिया गौतम भीग को जो है सबसे ज़्यादा दूसरे अस्थान पर भोटिंग हुई है और उनको जो दर्सक है वह काफी जादा भोटिंग कर रहे हैं क्योंकि वह जिस बैगराउंड से आते हैं लोग उनको और देखना चाहते हैं उनकी जो एक अंदर में जुनून है उसको और देखना चाहते हैं और फिलहाल जो है नमबर एक पर बने हुए हैं तो अगर हम इस भो ना किया जाए लगिन अगर हम भोटिंग ट्रेंड की अंसार से बात करें तो कहीं न कहीं जो सबसे ज्यादा खत्रे में है वह है गोडी निगोडी और अर्चना गौत में नहीं दोनों में से किसी एक को जो है इभिक्ट किया जा सकते हैं क्योंकि यह बॉटम टू में नजर क्रार रही है वोटिंग ट्रेंड में तु देखना होगा कि बिग बॉस क्या फैस्वाण लेते हैं क्या इन दोनों में से किसी को घ़र करेंगे या फिर किसी को इस अब 27ग हर नहीं करेंगे